Hello everyone, my name is Trivesh, you watching my YouTube channel. हाँ, तो एक तो जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में पूछा था कि गीता के ऊपर अगर मैं वीडियोस बनाता हूँ, मतलब कि उसकी हेल्प से, गीता की हेल्प से, श्रीमद् भगवद गीता की हेल्प से आप लोगों को इंग्लिश सिखाने की कोशिश करता हूँ, तो क्या आप लोग उसमें इंटरेस्टेड होंगे? तो काफ़ी लोगों की कमेंट आई इस चीज़ के ऊपर कि हाँ जी वो इंटरेस्टेड हैं। तो कोशिश करूँगा कुछ दिन में, क्योंकि प्लान आउट करना होगा कि कहाँ से किस चीज़ की बनानी है, कि वो सब टाइटल की रहेंगी या फिर प्रॉपर तरीके से जो कोट्स हैं, श्लोक्स हैं, जो उनके इंग्लिश में ट्रांसलेशंस हैं, उनको समझाने की, तो वो चीज़ के अकॉर्डिंग मुझे प्लान करना होगा। तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन हाँ कोशिश करूँगा जितनी जल्दी हो सके। तो आज की वीडियो भी बहुत अच्छी है, इसमें आपको सेंटेंसेस, स्ट्रक्चर्स बहुत कुछ मिलने वाला है। और मेन चीज़ वही कि मैं अब इस चीज़ का ध्यान रख रहा हूँ कि सेंटेंसेस उस तरह के हों जो हम डेली लाइफ में अपने बोलते हैं, ठीक है। सिंपल सा रहा है, रही है, गया था, गई थी, उस चीज़ पर ख़त्म ना हो, जैसे हम नॉर्मल बोलते हैं वैसे ही सेंटेंसेस आएँ और उसकी हेल्प से मैं आपको सिखा सकूँ। तो पहले सेंटेंसेस सेंटेंस से वीडियो हम शुरू करते हैं। देखिए पहला सेंटेंस है, आपको देखकर बहुत अच्छा लगा। बेसिकली ये बहुत ही सिंपल सेंटेंस है, ठीक है। It's so nice to see you. So का सिर्फ बहुत वाला सेंस है, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं it's nice to see you, तो बेसिकली ये सिंपल वाला सेंटेंस होता है प्रेजेंट का, जिसमें कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ हम किसी कंडीशन की बात कर रहे हैं, किसी स्टेट की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर देखो ये सेंटेंस आप एक्शन में भी बना सकते थे, लगा कैसे, महसूस करके। So I felt good seeing you, ठीक है, आपको देखने से, देख कर, तो कोई चीज़ करके वहाँ पे हम I N G का भी यूज़ कर देते हैं, हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म का यूज़ कर देते हैं। और यहाँ पर मुझे लगा, so I felt, I did feel, past indefinite sentence हो गया, डूअर main word action, I did feel, did छुपा फील में फेल्ट बन गया, सेकंड फॉर्म बन जाती है। So I felt nice seeing you, after seeing you, ठीक है, इस तरीके से सिंपल में रखोगे, it's so it's nice to see you, मतलब आपको देखना अच्छा है, ये इस तरीके से गया सेंटेंस, ठीक है, कि ये अच्छा है आपको देखना, it's nice to see you, वैसा सेंटेंस बना, ठीक है। इसको अगर टिपिकल हिंदी में देखो, it is nice to see you, तो आपको देखना अच्छा है, ये इस तरीके से बनेगा। टू हटा दोगे तो I N G लगा सकते हो, ठीक है। It's nice seeing you, आपको देखना अच्छा है, इस तरीके से भी अगर बनाओगे तो वो सेंटेंस भी बिल्कुल सही है। अब ये कह रहे ये आज इतनी जल्दी कैसे आ गए, ठीक है। अब हाउ से बना सकते हो कि हाउ, कैसे वाले सेंटेंस के लिए, या फिर जैसे ये क्यों आ गए, बेसिकली वो सेंटेंस है, इतनी जल्दी क्यों आ गए, कैसे आ गए। सो हाउ का भी यूज़ कर सकते हो, वाई का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पर वाई लिया, ठीक है। अब ये सेंटेंस दो तरीके से बन सकता है, ठीक है, क्यों आ गए। अब मैंने बताया हुआ या, ये, ये, या है, जी है, ये है, जो इस तरीके के सेंटेंसेस हमारे ख़त्म होते हैं वो मोस्टली आपको प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस लगेगा।
प्रेजेंट परफेक्ट की पहचान क्या है कि सेंटेंस जो है वो पास्ट का होगा लेकिन उसका असर अभी भी है। जैसे ये इतनी जल्दी क्यों आ गए, अब आया तो ये पाँच मिनट पहले, दो मिनट पहले है, पास्ट तो हो गया लेकिन उसका असर अभी भी है कि वो यहाँ पर प्रेजेंट है। अगर ये आकर चला जाता तो उसका आने का असर ख़त्म हो जाता और वो सेंटेंस बन जाता पास्ट इंडेफिनिट, लेकिन यहाँ पर असर है आने का क्योंकि वो इंसान वहीं पर ही है, ठीक है। तो ये सेंटेंस अगर आप चाहो तो ये आप प्रेजेंट परफेक्ट में बना सकते हो कि why has he come so early, ठीक है, why has he come so early, फिर how, how has he come so early, ठीक है, कि इतनी जल्दी क्यों आए हैं, ये इतनी जल्दी कैसे आए हैं। सिंपल सा इसको आप सिंपल सेंटेंस में बोल लो, भाई इतनी जल्दी क्यों हैं, ठीक है। आने वाला जो सेंस था जिसमें एक्शन ऐड हो रहा था वो छोड़ दो, ये इतनी जल्दी क्यों है, इस तरीके से। So question word, main word, फिर हम किसकी बात कर रहे हैं और वो क्वेश्चन में क्या है, कब है, वो चीज़ आ जाएगी। क्वेश्चन वर्ड हुआ क्यों, वाई, मेन वर्ड is, किसकी बात करें, ये ही। अब ये क्या है, जल्दी, सो अर्ली, इतनी जल्दी, सो का सेंस इतने के लिए गया है। So why is he so early today, ये इतनी जल्दी क्यों आ गया आज, ठीक है। अब जैसे मान लो तो तुम्हारा कोई दोस्त आ गया, वो लेट आया। अब हम, हमारे पास दो तरीके हैं यार, why are you so late, why are you late, या फिर वाई आर यू लेट, तो इतनी जल्दी, इतनी देर से क्यों आए, लेकिन यहाँ पर आने वाली बात तो करी नहीं, वाई आर यू लेट, तुम लेट क्यों आए, लेकिन आने वाली बात तो करी नहीं। कायदे में तो ये होना चाहिए था why have you come late, लेकिन हम कैसे बोलते हैं वाई आर यू लेट, या फिर I am late, मैं देर से हूँ, ठीक है, इस तरीके से। So why is he so early today, ये इतनी जल्दी क्यों आ गए। ऑफिस में कोई काम नहीं था क्या? अब देखो ये सेंटेंसेस बहुत ज़रूरी हैं। हम बेसिकली क्या करते हैं, क्या तुम्हारे ऑफिस में कोई काम नहीं था, हम ऐसे नहीं बोलते। हम बोलते कैसे हैं, ऑफिस में कोई काम नहीं था क्या। अब सेंटेंस ख़त्म हो रहा है क्या पे, अब ये कन्फ्यूजन क्रिएट कर देता है कि ये कैसे बनाना है। इस चीज़ में आपको पढ़ना ही नहीं है ये, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि पहले आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करने से पहले आप ये देखो कि जो हिंदी में सेंटेंस हम ट्रांसलेट करने जा रहे हो क्या वो उस सिंपल लैंग्वेज में टूटा हुआ है। पहले तो उसको सिंपल लैंग्वेज में तोड़ो जो कि कन्वर्ट आप कर सकते हो एक कन्वर्टेबल लैंग्वेज में। तो ऑफिस में कोई काम नहीं था क्या, ठीक है, क्या ऑफिस में काम नहीं था, तो ये बेसिकली ये सेंटेंस है। इसमें कुछ एक्शन है, इसमें कोई एक्शन नहीं है, ठीक है, किसी चीज़ की एग्जिस्टेंस की, प्रेजेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। देयर वाला सेंटेंस है कि there is a bottle in fridge, कि फ्रिज में बोतल है, देयर इज़ नो बोतल, फ्रिज में बोतल नहीं है, इस तरीके से। कोई काम नहीं था, देयर वॉज नो वर्क, ठीक है, देयर वॉज नो वर्क, कोई काम नहीं था। अब ये सवाल आ गया और नेगेटिव, क्या ऑफिस में काम नहीं था। तो बेसिकली ऐसे सेंटेंस का फॉर्मूला क्या होता है, पहले क्वेश्चन वर्ड, ठीक है, अगर सॉरी सॉरी क्वेश्चन वर्ड नहीं आएगा इसमें, सबसे पहले मेन वर्ड। अगर सवाल ऐसा आ जाए जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, सबसे पहले मेन वर्ड आता है। अगर नेगेटिव आ गया तब भी सबसे पहले मेन वर्ड, फिर डूअर, फिर नॉट, फिर एक्शन। क्या बोला? मेन वर्ड, डूअर, नॉट और एक्शन। अब यहाँ पर ना तो एक्शन है ना ही डूअर है, देयर वाला सेंटेंस है। सबसे पहले मेन वर्ड, फिर देयर, ठीक है, फिर नॉट, और फिर वो क्या चीज़ नहीं थी, किस चीज़ की एग्जिस्टेंस नहीं थी। क्वेश्चन वर्ड सब ठीक है। यहाँ पर मेन वर्ड क्या लगा सबसे पहले? वॉज, पास्ट की बात कर रहे हैं। देयर वॉज अ बोतल, ठीक है, सिंपल सा समझो, देयर वॉज अ बोतल, एक बोतल थी। देयर वॉज नो बोतल, बोतल नहीं थी। अब जब क्वेश्चन आया क्या बोतल थी, क्या वहाँ बोतल थी, so was there a bottle, ठीक है, सिंपल सा सेम यहाँ पर was there any work in office, क्या ऑफिस में कोई काम था। अब नेगेटिव हुआ, क्या ऑफिस में काम नहीं था, so was there no work, ठीक है, इन ऑफिस, ठीक है। अब वॉज और नॉट को मर्ज कर दिया, wasn't there any work, wasn't there any work, क्या ऑफिस में कोई काम नहीं था, ठीक है। अगर चाहो तो was there not any work, ये भी सेंटेंस बनेगा, लेकिन वॉज और नॉट को मर्ज करके wasn't, wasn't there any work in office, क्या ऑफिस में कोई काम नहीं था। अगर मैं जल्दी नहीं आ सकता क्या, अब यहाँ पर भी क्या एंड में आ गया, लेकिन कायदे में सेंटेंस क्या बनेगा, क्या मैं जल्दी नहीं आ सकता, क्या मैं। अब ये बिल्कुल टिपिकल वो फॉर्मूला आ गया जो मैंने अभी आपको बताया था। क्वेश्चन भी है, ऐसा क्वेश्चन जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, और नेगेटिव भी हो गया। सबसे पहले मेन वर्ड, फिर डूअर, फिर नॉट, फिर action. Main word, doer, not और एक्शन। मेन वर्ड क्या है, अभी सकता है सकती है वाला सेंटेंस है, कैन, ठीक है। डूअर कौन है, मैं, मैं नहीं आ सकता क्या, आई। फिर आया not, can I not. Action क्या है, आना, come. So can I not come early, ठीक है, या फिर आप कैन और नॉट को मर्ज करके कैन कर दो। कैन और नॉट अलग अलग रखोगे वो भी चलेगा कि can I not come early, या फिर कैंट आई कम अर्ली, क्या मैं जल्दी नहीं आ सकता। ये लिए आप जब चाहो आ सकते हो, ठीक है, आप जब चाहो आ सकते हो। अब ये सिंपल सेंटेंस है, इसमें ना ही क्वेश्चन है ना ही नेगेटिव है, लेकिन एक्शन है आना। आप जब चाहो आ सकते हो, ठीक है। Doer main word action, simple formula, doer main word action. तो डूअर कौन है, आप, you. Main word can, action क्या है यहाँ पर, आना। सो यू कैन कम, आप आ सकते हो, यू कैन कम जब आप चाहो, वेन एवर, जब भी। अब भी का ना सेंस याद रखना, जब भी, जब के लिए क्या लगाते हैं, व्हेन, भी के लिए एवर लगाएंगे यहाँ पर, सो व्हेन एवर। जहाँ भी, जहाँ के लिए लगाते हैं वेयर, फिर एवर लगा दो, वेयर एवर, जहाँ भी, ठीक है। जो भी, जो के लिए लगा हु, हु एवर, ऐसे। सो आप जब चाहो आ सकते हो, सो यू कैन कम, आप आ सकते हो जब भी, व्हेन एवर आप चाहो, आप चाहते हो। You do want, present indefinite sentence है ये, जब भी आप चाहो, whenever you do want, do छुपा वांट में और कोई चेंज नहीं आएगा। सो व्हेनेवर you want, इसको आगे पीछे भी कर सकते हो कि भाई whenever you want you can come, ये भी सही है। You can come whenever you want, ये भी सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जब आप जब चाहो आ सकते हो, you can come whenever you want. ये कह रहा है दरअसल मेरे बॉस ने मुझे एक क्लाइंट से मिलने के लिए भेजा था, ठीक है। दरअसल के लिए एक्चुअली मेरे बॉस ने मुझे एक क्लाइंट से मिलने के लिए भेजा था। पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ठीक है, ना ही नेगेटिव है ना ही क्वेश्चन है। Doer main word action, doer कौन है यहाँ पर, काम करने वाला कौन है, बॉस, ठीक है, मैं नहीं हूँ, बॉस है। किसने भेजा, बॉस ने भेजा, ठीक है। हिंदी में सबसे सिंपल है, एंड में देखो एक्शन क्या है, एक्शन है भेजा था। किसने भेजा था, बॉस ने। तो डूअर कौन है, बॉस। तो doer main word action, doer आया माय बॉस, मेन वर्ड आया डिड, एक्शन है भेजना, सेंड। डिड छुपा सेंड में, क्या बना सेंड के second form sent. So my boss sent me, मेरे बॉस ने मुझे भेजा था क्लाइंट से मिलने के लिए, ठीक है, टू मीट अ क्लाइंट, ठीक है, टू मीट अ क्लाइंट, ये क्लाइंट से मिलने के लिए। लेकिन वो पहले ही होटल से जा चुका था। अब ध्यान से समझना, बॉस ने मुझे कब भेजा, पास्ट में, लेकिन क्लाइंट पहले ही जा चुका था। मतलब जो काम मैं पास्ट में कर की बात कर रहा हूँ, जिस काम की मैं पास्ट में बात कर रहा हूँ, उससे पहले कोई काम अगर हुआ तो वो सेंटेंस होता है पास्ट परफेक्ट का, जिसमें हैड और थर्ड फॉर्म लगती है, ठीक है। जैसे मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले ट्रेन जा चुकी थी, तो स्टेशन पहुँचने से पहले ट्रेन चली गई, सबसे पहले ट्रेन चली गई, तो वो हैड वाला वो हुआ पास्ट परफेक्ट। सेम यहाँ पर बॉस ने मुझे भेजा, मैं गया, लेकिन उससे पहले ही वो बंदा होटल से जा चुका था, वो पहले ही होटल से जा चुका था। So doer main word action ही लगेगा। डूअर कौन है, वो ही, मेन वर्ड हैड, एक्शन क्या है, जाना, गो लगा सकते हो या फिर लीव कर दिया होटल, तो लीव की थर्ड फॉर्म लगी left, he had left the hotel, वो होटल से जा चुका था। अब जो टर्म बची है पहले ही, इस पहले ही के लिए हम क्या लगेंगे, ऑलरेडी। ये ऑलरेडी जो टर्म है ये सेंटेंस के शुरू में लगा सकते हो, ठीक है, एंड में लगा सकते हो, या फिर अगर बीच में लगाओगे तो बीच में लगेगा ये एक्शन से पहले। एक्शन क्या है, लेफ्ट, उससे पहले लगेगा। So he had already left the hotel, end में लगा सकते हो he had left the hotel already, शुरू में लगा सकते हो already he had left the hotel. तीनों तरीके सही हैं, जो आपको समझ में आए, जो आपको ठीक लगे। <clears throat> इसीलिए मुझे जल्दी आने का मौका मिल गया, इसीलिए मुझे जल्दी आने का मौका मिल गया। यहाँ पर एक्शन बताओ क्या है, यहाँ पर एक्शन आना नहीं है, जल्दी आना नहीं है। यहाँ एंड में देखो क्या है, मिल गया। तो ये एक एक्शन है कि मुझे कोई चीज़ मिली, और मिलने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, गेट। सिंपल टर्म है, गेट का यूज़ करो। पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, इसीलिए के लिए मैंने सो का यूज़ कर लिया, ठीक है। That is why आप यूज़ कर सकते हो, that's why, so, reason being, ठीक है। मुझे जल्दी आने का मौका मिल गया, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ना ही नेगेटिव है ना ही क्वेश्चन है। Doer main word action, doer कौन है, किसे मौका मिला, मुझे, I. Main word did, action मिलना, गेट, did छुपा गेट में, गॉट बन गया। I got, मुझे मिला एक मौका, अ चांस, जल्दी आने का, टू कम अर्ली, ठीक है जी, इसलिए मुझे जल्दी आने का मौका मिल गया। So I got a chance to come early. ये कह रहा तो तैयार हो जाइए, आज हम पार्टी में आमंत्रित हैं। पहला सेंटेंस है तो तैयार हो जाइए, ये तो वो सेंटेंस है जहाँ पर मैं किसी को कुछ करने के लिए बोल रहा हूँ, तैयार हो जाओ। इसमें क्या होता है, डू छुपा रहता है, ठीक है। गेट रेडी, अगर नेगेटिव बनाओगे don't get ready, तब डू बाहर आ जाएगा नॉट के साथ। सो गेट रेडी, तैयार हो जाओ, आज हम पार्टी में आमंत्रित हैं। आज के लिए टुडे लगाया, साइड में रख दो, हम पार्टी में आमंत्रित हैं। ये कैसा सेंटेंस है, ये पैसिव सेंटेंस है, ठीक है। हमने नहीं किया है ये एक्शन, हमने परफॉर्म नहीं किया है, हम पे किसी ने एक्शन ये परफॉर्म किया है, ये होता है पैसिव सेंटेंस। इसका फॉर्मूला सिंपल है, मैंने कई बार बताया भी हुआ है। सबसे पहले ऑब्जेक्ट जिस पर काम हुआ, ठीक है, फिर मेन वर्ड, फिर उस पर क्या काम हुआ उसकी थर्ड फॉर्म। जैसे मैंने बोला दीवार को पेंट किया जा रहा है, ठीक है, काम किस पे हो रहा है, दीवार पे, the wall. फिर मेन वर्ड आया यहाँ पर is being, उस पर क्या काम हो रहा है, पेंट का, पेंटेड थर्ड फॉर्म आ जाएगी। तो वॉल is being painted, दीवार को पेंट किया जा रहा है। तो हमको पार्टी में, हम आज हम पार्टी में आमंत्रित हैं, मतलब हमें पार्टी में आमंत्रित किया हुआ है। तो किस पर काम हुआ, हम पर, वी, मेन वर्ड आर। अब हम क्या हैं, आमंत्रित, इनवाइट, उसकी third form invited. So we are invited, हम आमंत्रित हैं, हमें आमंत्रित किया गया है एट पार्टी, पार्टी में। सिंपल है। तो तैयार हो जाइए, आज हम पार्टी में आमंत्रित हैं। So get ready, today we are invited at party. यार सही में जाना है क्या, ठीक है, अब ये कैसे बनाओगे, सही में जाना है क्या, ठीक। So do we really have to go, do we really need to go. जैसे मैंने बताया हुआ है कोई चीज़ करनी है, ठीक है, इसमें क्या होता है, नीड टू, have to या वॉन्ट टू, या फिर इज टू एम टू का भी यूज़ हो जाता है, लेकिन इनको अभी आप छोड़ो। नीड टू, have to और वॉन्ट टू, इन तीनों का यूज़ करते हैं। अगर सिंगुलर टर्म आ गई तो वो हैव का हैज़ बन जाता है क्योंकि डज छुप जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, अगर जैसे मैं बोलूँ मुझे जाना है, I need to go, I want to go, I have to go, तीनों सही है। ज़रूरत है जाने की तो I need to go, मन है मेरा खुद जाने का आई वॉन्ट टू गो, एक मजबूरी है, मन तो नहीं है, I have to go, ठीक है।
अब यहाँ पर सवाल पूछा है, क्या तुम्हें जाना है, so do you need to go, ठीक है, ये सेंटेंस इंडेफिनिट फॉर्म के ही होते हैं, ठीक है, do you need to go. अब ये कह रहा है क्या हमें जाना है, do we have to go, ऐसे बना। सही में या सही में जाना है क्या, सच में जाना है क्या, तो रियली का यूज़ करेंगे। ये चीज़ कहाँ लगी, एक्शन से पहले। एक्शन क्या है, have to go. So do we really have to go, हमें सही में जाना है क्या, ऐसे सेंटेंस बना। मेरा जाने का बिल्कुल मन नहीं है, ठीक है, मेरा जाने का बिल्कुल भी मन नहीं है, ठीक। सो अब देखो फील में ना बेसिकली ये सेंटेंस हो गया आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस सेंटेंस कि भाई मेरा मन नहीं कर रहा, so I am not feeling like to go. लेकिन एक चीज़ याद रखो, फील में I N G इस तरीके से मत लगाना, ठीक है। मैं महसूस कर रहा हूँ, I am feeling, नहीं, ये चीज़ गलत है। डॉक्टर वाली एक कंडीशन होती है जो एक थोड़ा सा एक्सेप्शन केस है, how are you feeling today, ठीक है, वो एक अलग चीज़ है, वो एक एक्सेप्शन है। इसमें एक बहुत बड़ी बहसबाजी भी चल रही है, अगर आप देखोगे तो सर्च करोगे, इसके बारे में पढ़ोगे तो ये इसमें एक बहसबाजी भी है। लेकिन अगर कायदे में देखा जाए जो एक सही टर्म है वो फील में I N G नहीं लगाते हैं। फीलिंग का मतलब होता है हमारी जो फीलिंग्स होती है ना, हमारा जो अनुभव वो होती है हमारी फीलिंग्स, जैसे मैं बोला ना कि उन्होंने फीलिंग्स हर्ट कर दी, तो फीलिंग उस टर्म में जाती है। I am feeling good, ये चीज़ गलत है, ठीक है। मेरी फीलिंग्स हर्ट कर दी, you hurt my feelings, ये सही है, ठीक। आपने गाना भी सुना होगा अनजाना अनजानी मूवी का, रणबीर कपूर की, I feel good, ठीक है, I am feeling good नहीं, I feel good, तो ये इंडेफिनिट फॉर्म में जाता है, ठीक है। तो मेरा जाने का मन नहीं कर रहा है, I am not feeling like going, ये नहीं बनेगा। I don't feel like going, अगर मैं बोलूँ मैं अच्छा महसूस नहीं कर रहा हूँ, so I am not feeling good, ये चीज़ गलत है। I don't feel good today, ठीक है। डॉक्टर वाली कंडीशन अलग है बस। <laughs> सो मेरा जाने का मन नहीं है, so I don't feel like going, ठीक है। Do like doing something, like एक याद है कि मन करना, ठीक है। फील लाइक, ठीक है, I don't feel like, I don't feel like का मतलब मन नहीं है, so I don't feel like going at all. Go में I N G लगा हुआ है जाने का, वो नानी ने वाले सेंस के लिए। So I don't feel like going, मेरा जाने का मन नहीं है बिल्कुल भी, एट ऑल, ठीक। हमने एक भी दिन साथ नहीं बिताया है, अब एंड में या है, ये है, ये है आ रहा है, ठीक है। मैंने बताया प्रेजेंट परफेक्ट सेंटेंस और ये नेगेटिव है, डूअर मेन वर्ड not और एक्शन। नेगेटिव है तो डूअर मेन वर्ड not और एक्शन, नेगेटिव नहीं है डूअर मेन वर्ड एक्शन, ठीक है। नेगेटिव है तो बस नॉट आ जाएगा। सो डूअर कौन है, हमने, वी, मेन वर्ड हैव, फिर आया नॉट। एक्शन क्या है, बिताना, स्पेंड करना, स्पेंड की थर्ड फॉर्म लगी स्पेंट, प्रेजेंट परफेक्ट है थर्ड फॉर्म आएगी। So we have not spend, एक भी दिन साथ में, अ सिंगल डे टुगेदर, ठीक है। सो हैव नॉट को मर्ज करके हैवंट कर दिया, so we haven't spend a single day together, हमने एक भी दिन साथ नहीं बिताया है।
क्या आपको नहीं लगता कि ये क्रूरता है? ठीक है, पहला है क्या आपको नहीं लगता। अब लगता कैसे, मतलब सोच के या महसूस करके। सो, अब यहाँ पर सेंटेंस कौन सा है, एक क्वेश्चन आ गया कि आपको नहीं लगता है, क्वेश्चन आया, नेगेटिव भी है, कैसा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ। सो फॉर्मूला क्या बताया था मैंने अभी, सबसे पहले मेन वर्ड, फिर डूअर, फिर नॉट, फिर एक्शन। मेन वर्ड लगा डू, डूअर है आपको, यू, फिर आया not, do not, sorry do you not, फिर क्या है एक्शन लगना, फील या think. So do you not think, ठीक है, या फिर डू नॉट को मर्ज करके डोंट कर दो। डोंट यू थिंक, क्या आपको नहीं लगता ये क्रूरता है। की के लिए आप दैट लगाना चाहो लगा दो, ना लगाना चाहो मत लगाओ। ये क्रूरता है, ठीक है, ये सेंटेंस है छोटा सा सिंपल प्रेजेंट का, ठीक। किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, और वो क्या है, किसकी बात कर रहे हैं, ये दिस, मेन वर्ड इज। अभी क्या है, क्रूरता, क्रूअल्टी, ठीक है। तो क्या आपको नहीं लगता कि ये क्रूरता है, don't you think this is cruelty, ठीक है। ये कह रहा है ठीक है देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ, ठीक है, ठीक है देखता हूँ, ओके लेट मी सी। अब लेट मी का बेसिकली मतलब होता है मुझे करने दो, लेट मी गो मुझे जाने दो, लेट हिम गो उसको जाने दो, लेट हिम प्ले उसको खेलने दो, लेट मी सी मुझे देखने दो, या फिर जब ना चले यार लेट मी सी मैं क्या कर सकता हूँ, मतलब देखता हूँ, वो वाला सेंस, लेट मी सी मैं क्या कर सकता हूँ। अब ये सवाल नहीं है मैं क्या कर सकता हूँ, अगर ये सवाल होता question word, main word, doer, action, ये फॉर्मूला होता है। लेकिन अगर सवाल ना हो, जैसे एक तो ये हो गया तुम कहाँ जा रहे हो, ये सवाल है। अगर मैंने बोला मुझे पता है तुम कहाँ जा रहे हो, ये सवाल नहीं है, ठीक है जी। दोनों में आया तुम कहाँ जा रहे हो, लेकिन जो पहला है तुम कहाँ जा रहे हो, ये सवाल हो गया। दूसरा है मुझे पता है तुम कहाँ जा रहे हो, ये सवाल नहीं है, ठीक। तो जब सवाल ना हो, अगर सवाल है तो question word, main word, doer, action, और अगर सवाल नहीं है तो क्वेश्चन वर्ड लगा के साइड में रख दो, डूअर मेन वर्ड एक्शन अलग रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन वर्ड के बाद मेन वर्ड नहीं आएगा अगर सवाल नहीं है तो। क्वेश्चन वर्ड रख दिया, फिर doer main word action, same यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, क्या के लिए व्हाट साइड में रख दो। अब doer main word action, doer कौन है, मैं, I, main word can, action do करना, डू, ठीक। So what I can do, देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ, व्हाट आई कैन डू. अगर सवाल होता कि मैं क्या कर सकता हूँ, so what can I do, ऐसे, ठीक है। सो ठीक है देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ, okay let me see what I can do. जैसे होता है ना मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, ये एक सवाल है, what can I do for you. अगर मैं बोलूँ मैं क्या कर सकता हूँ, सवाल नहीं है ये। अगर मैंने बोला मैं जानता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ, I know what I can do, ठीक है जी। तो पूरा सेंटेंस है, ठीक है देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ, okay let me see what I can do. ये थी आज की वीडियो, आज के सेंटेंसेस। आई होप वीडियो आपके यूजफुल रही होगी। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कमेंट बॉक्स में जो है वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.